तो cbse boards 2024 में पीसीएम वाले बच्चों का kind of last exam physical education. Physical education को लेकर मुझे पता है तुम लोग मस्त चिल मार रहे हो, अच्छा खासा, किसी ने खास कुछ पढ़ा नहीं होगा। और लिटरली इट इज ट्रू कि इसमें अगर तुम अभी से भी अगर पढ़ते हो तो you can easily score maximum marks. Practical के मार्क्स तो भैया आपको मिल ही जाते हैं, ठीक है, आप तो पहुंच वाले लोग हो। लेकिन उसके अलावा अगर मैं बात करूं तो आपको जो थ्योरेटिकल मार्क्स स्कोर करने फुल आउट ऑफ फुल, तो ये वीडियो टोटली आपके लिए रहने वाली है। इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपको क्या देखना है, क्या नहीं देखना है, कौन से नोट्स करने नहीं करने। और मुश्किल से यार पाँच छह घंटे का हिसाब है, काम खत्म हो जाएगा टोटली। टेंशन लेने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी इसके लिए। और फुल मार्क्स तो मैं निकलवा ही दूंगा, बस बता दूंगा कि आंसर किस वे में कंडक्ट करके आना है, वैसे लिख के आ जाओगे, मार्क्स तो मिल ही जाने हैं। अब उससे पहले बता दूं यार कि physical education इंपॉर्टेंट क्यों है। देखो, सबसे main reason why physical education is important, maths में तुम एक लिमिट पे स्कोर कर सकते हो, केमिस्ट्री में तुम एक लिमिट पे स्कोर कर सकते हो, फिजिक्स में तुम एक लिमिट पे स्कोर कर सकते हो, बायो, अकाउंट, जितने भी तुम्हारे सब्जेक्ट्स हैं सब में तुम एक लिमिट पे स्कोर कर सकते हो, you know. Physical education में मैं बताता हूं, मेरा एक दोस्त और कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका मैंने रिजल्ट देखा है, जिनके भैया इधर से कंपार्ट लगे हुए दो सब्जेक्ट में, एक सब्जेक्ट में, और मस्त physical education में आ रहे भैया 97, ठीक है। तो ये एक सब्जेक्ट है जिसमें कि तुम्हारा मार्क्स तो उठता है और ये तुम्हें दिया ही गया एज ए गिफ्ट कि भैया मार्क्स उठा लो, ठीक है। तुम्हारा टोटल टोटल 20% का इंक्रीज दे सकती है ये सब्जेक्ट अकेले, 100 में से 20% अकेले ये सब्जेक्ट ला सकती है, बाकी सब में मिला जुला के जैसे तैसे भैया 50% भी ले आओ तो 70% अच्छे खासे इज्जत लायक मार्क्स बन जाते हैं इंसान के। तो physical education इसलिए है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए, और physical education पढ़ने की आपको बहुत ज्यादा आवश्यकता है अगर आप स्कोर करना चाहते हो। पहले मैं बता दूं physical education पढ़ना कहां से। यूट्यूब पे यार हजार वीडियोज है physical education के, एज सच कोई दिक्कत नहीं है physical education के कंटेंट की, मैंने देखा है। बट physical education मैं बताता हूं कहां से पढ़ना है। अब ऑब्वियस सी बात है, ऐसा दोस्त वाला प्रेफरेंस ऐसा कुछ नहीं है, ये तो सोचना भी मत। अगर मैं physical education बोल रहा हूं तो इसलिए बोल रहा हूं कि आपको पढ़ना चाहिए वो ज़की सौदागर से, ठीक है। अब ज़की सौदागर भाई पिछले पांच छह साल से बढ़िया चार पांच साल से physical education की वीडियो अपलोड कर रहा है भाई अपना, और वो वीडियोस ही सबसे ज्यादा पॉपुलर है physical education की as far as I know, जितना मैंने यूट्यूब पर रिसर्च करा है। मेरे टाइम तो भैया फाइन आर्ट्स था मेरा पांचवा सब्जेक्ट, तो काफी चीजें आसान थी, बट physical education के लिए मैंने भी कुछ वीडियोस बनाई है पहले भी और अभी भी बता रहा हूं आपको, आपको ज़की सौदागर के वीडियोस देखने हैं। अब दो तरीके से आप वीडियोस देख सकते हो। एक वीडियो आप देख सकते हो ये कि आप ज़की सौदागर की वो वीडियो देख लो जो कि उसने one shot आज वो लाइव ले रहा है अभी, ठीक है। एक तो आप वो ले सकते हो जिसमें उसने एक लाइव में पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट कर दिया है, लेकिन वो लाइव देखने के समय एक चीज याद रखना कि आपको अपने नोट्स बनाते चलने हैं, फास्टेस्ट नोट्स, मतलब कुछ एक्सप्लेन किया एक लाइन में जो इंपॉर्टेंट लगा लिख लिए, ताकि एक लास्ट में रिवीजन मार के बढ़िया एग्जाम देने चल जाएंगे, कंटेंट होगा अपने पास लिखने को, राइट। और नहीं तो तुम ज़की सौदागर की प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हो, तीस तीस मिनट के पर चैप्टर के वीडियो बने हुए हैं, दस चैप्टर है कुल मिला के I think, तो पूरे के पूरे ले ही लो, अराउंड तीन सौ मिनट का लमसम है, हो जाएगा, मतलब चार पांच ही घंटे का हिसाब है वो भी, ठीक है। तो ये दो तरीके के अप्रोच से जा सकते हो, डिटेल्ड वीडियो और ज्यादा डिटेल्ड वीडियो नहीं, ठीक है। अब मैं तुमको बताता हूं, तुम्हारे लिए मैं लेके आया हूं एक बहुत ही तगड़ी सरप्राइज। पता है तगड़ी सरप्राइज क्या है? मुझे पता है कि अब तुम लोगों में से काफी सारे ऐसे बच्चे हैं जो कि अभी के बाद करने वाले हैं जेई और नीट की तैयारी। और जेई और नीट की तैयारी करने के लिए भैया हमारे पास तो दुनिया भर के ऑप्शन है, बट भैया हमें रेडी होना है with the top educators of India. तो सरप्राइज ये है कि RITURAJ7 कोड यूज करके अभी आपको मिलने वाला है अनअकैडमी लर्निंग फेस्टिवल के तरफ से सेवन डेज का अनलिमिटेड एक्सेस बिल्कुल फ्री आपके लिए जेई और नीट यूजी प्लस सब्सक्रिप्शन का। इस प्लस सब्सक्रिप्शन में आपको देखने को मिलेगा सारा live recorded batches, study materials, दो लाख से भी ज्यादा practice question, mock test, previous year question और twenty four into seven doubt solving का फीचर। ये आप अवेल कर सकते हो मार्च आठ से लेकर पंद्रह के बीच में कभी भी। और आपको मैं बता दूं कि ये सात दिन का सब्सक्रिप्शन आपका बिल्कुल फ्री रहेगा plus subscription using the code RITURAJ7। मैं नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूं और इसको आप बहुत अच्छे वे में यूज कर सकते हो और उनसे पढ़ सकते हो जिनसे पढ़ने का सपना आपका हमेशा से है। आपको मैं बता दूं कुछ नहीं करना है, जब आप एनरोल करने जाओगे, लिंक खोलोगे तो आपको अपना फोन नंबर डालना है, एक ओटीपी आएगा उसको डाल देना, अपना गोल सेलेक्ट कर लेना और उसके बाद आपका अपने आप ऐप डाउनलोड करते ही आपका सब्सक्रिप्शन चालू हो जाएगा, जिस सब्सक्रिप्शन के थ्रू आप लोग सात दिन में पूरी की तरह आपको फ्री एक्सेस है। आपके लिए सारे दरवाजे खुल गए हैं जिससे कि जाके आप अपनी पढ़ाई इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ कर सकते हो फॉर द नेक्स्ट सेवन डेज। तो फटाफट जाओ, link is given description box below, अभी जाके सबसे पहले वो भैया अनलॉक कर लो। नाउ देखो, physical education में पढ़ना किससे ये तो मैंने बता दिया, नोट्स कैसे बनाने ये मैंने बता दिया, लिखना कैसे ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो यार, सबसे पहली बात बता दूं कि इतना तो तुम लोग को प्रैक्टिस हो गया होगा अभी तक इतने सारे एग्जाम देके कि अगर आंसर नहीं आ रहा है तो उसमें लिखते क्या है, ठीक है। physical education के केस में क्या होगा, ठीक है, मैंने physical education खुद पढ़ के पढ़ाया है, मतलब मैं पिछले साल एक बैच चला रहा था तो उसमें मैंने पढ़ाया है physical education खुद। तो उसमें कुछ नहीं, मैंने भाई एक चैप्टर को बढ़िया पढ़ा, बढ़िया टाइम दिया, बुक खोला, पढ़ा, उसके बाद मैं बैठा, मुश्किल से पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं एक चैप्टर को बढ़िया समझाने में, ठीक है, और मैंने समझाया भी। अब बात यह है कि ये उतना ज्यादा टफ नहीं होता है, ठीक है, इसमें थोड़े मोड़े चीजें, मतलब थोड़े मोड़े कुछ चार्ट्स दिखे मेरे को, थोड़े मोड़े स्टेप्स दिखे, ऐसी चीजें दिखी जो कि हल्की सी टफ है, उतनी भी नहीं है, और जिसको कि थोड़ा सा मेमोराइजेशन पावर की जरूरत है। बाकी का कंटेंट आप खुद ब खुद लिख पाओगे। One thing that you have to do in your paper कि आप कोशिश करना कि आपके आंसर थोड़े ब्रीफ हो, ठीक है। ट्राई करना कि उस आंसर में आप लोग जो क्वेश्चन है उससे रिलेटेड एक आंसर करो, अगर उसमें थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन है तो उसमें थोड़ा स्टोरी मोड में आंसर करने की कोशिश करो। स्टोरी मोड में आंसर करने से नंबर ऑफ वर्ड्स बढ़ जाएंगे, कंटेंट कम से भी काम चल जाएगा और थोड़ा ईजी हो जाएगा आंसर करना। ये एक लास्ट पेपर है जिसका जिसका, तो ये चीज तो याद रख लो भैया, थोड़ा सा बढ़िया सुंदर लिख के आना, अच्छा टाइम लेके, कोई नहीं बोल रहा कि फटाफट पेपर निपटा के आना, बढ़िया टाइम लेके, कल तो आके फिर पार्टी होने ही वाली है, मुझे पता है, बैठ के लगने वाली है, बात हो चुकी होगी, ठीक है। लेकिन इतना बता देता हूं कि physical education में जब आंसर लिखोगे तो आंसर में कंटेंट देख लेना, और उस क्वेश्चन से तुमको जो भी चार ऐसे वर्ड्स आ रहे हो, जो चार वर्ड्स तुमको लगता है कि ये तो मेरे को आ ही रहा है भैया, ये तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ही, उन चार वर्ड्स को उतने बड़े पैराग्राफ में ऐसे अंडरलाइन मार देना पेंसिल से। चेक करने वाला खोलेगा कॉपी, देखेगा कि चार वर्ड्स लिखे हैं, सही है, बंदे को पता है, उतना पढ़ने भी नहीं जाएगा, सीधा ऐसे टिक होगा, सीधा ऐसे फुल मार्क्स मिलेंगे। तो यहां से भैया मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा हूं तुमसे फुल मार्क्स। तो नीचे मेरे को कमेंट बॉक्स में चाहिए कि I will score full marks भैया, ठीक है। और टेंशन लेने की जरूरत नहीं है अगर अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, ईजी है, हो जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। तो जाओ फटाफट, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, अनअकैडमी लर्निंग फेस्टिवल से अपना साथ देगा फ्री प्लस ट्रायल ले लो। और तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, मिलते हैं आगे और बहुत तगड़ी वीडियोस आने वाली है, ठीक है। जिनके भी Boards खत्म हो गए, चैनल से बने रहना, सब्सक्राइब बटन दबा के बेल आइकन दबा लेना। बाय बाय, टेक एंड पीस, जय हिंद, वंदे मातरम।